आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार आज़ादी के अमरित महस्तो पर 75 वर्ष जो पूरे हो रहे हैं आज़ादी के उस पर आज राज़ानी लखनाव से एक 75 किलो मीटर की सिरंगा यातरा निकल रही है अमरित महस्तो के उपलक्स में ये चिरंगा यातरा जो है वो राज़ानी लखनाव से शुरू होगी तक जाएगी लेकिन अगर बताए जाए महाल तो सुबह से ही महाल की नौ बज़ी का समय था लेकिन नौ बज़ी से पहले ही वहाँ पर जो युवा थे वो पहुशना शुरू हो गयते हैं थोड़े देर में बताए जा रहा है कि पुरा देश आज पूरे देश का हर नागरि जाहे वह जी मूद हताया ज़ाया के लोग हो चाहे बहुशने का बताए हि Otherwise बज़ी के लोग हुशना थे मताए इसको अब हुशना का उम भूतし देख रहे हैं कि ऐक रुधानमंती जी पी सोच है कि पूरे देश को एक सूत्र में बांदे रखना एक सूत में बांधे रखते हुए नौजवानों के अंदर देश प्रेम जो आज पहले की भावना और बावनों में बदलावा गया, पहले क्या होता था, जब कभी हम लोग छोते बने पहुते थे, तो उस समय इस्कूलों में या सरकारी दक्तरों में ही मनाया जाता था, लेकि अब इस भावना से ये जनांदोलन बन गया, हर विक्ति को, हर घर पे तरंगा, हर विक्ति के अंदर एक राष्ट प्रेम की जागरान करना, ये एक उतेश है, आज आज आपकी तरंगा यात्रा है वो तसनपल से शुरू होगी, और नाव तक जाने का आपका प्लैन है, तो 75 किलो मेटर आप लोगों ने सोच रहे कि 75 किलो मेटर करीब हम जाएंगे, कितनी तादाद में लोग आपके साथ मौजूद हैं आज, और कितना भव एक कारिक्रम होने होगी, देखे, ये 75 वर्स है, और 75 अमरित महसों के रूप में हम लोग मना रहे हैं, तो इसे लखनव से उन्नाव तक कि ये 75 किलो मेटर की यात्रा है, और इस 75 किलो मेटर की यात्रा में हमारे लखनव जिले के, उन्नाव जिले के, चुकि मैं ग्राम परधान, BDC इन सब ने मुझे चुनके भेजा है, इसमें 70 परसंट ऐसे लोग ही भागीदारी कर रहे हैं, और इसको हम लोग 75 क किलो मेटर तक ले जा रहे हैं, और इसमें लगभग मैं समझता हूं कि 4000 से अबब होंगे, 5000 से ज्यादा लोग होंगे, जो मोटर साइकल कारू से अपनी यात्रा है, ठीक है, तो सर, बहुत धन्यवाद हम से बात करने के लिए और अब ये जो यात्रा है वो शुरू होगी, और आप देख सकते हैं, यहाँ पर गौर्वान हैं कि लगातार जो नारे हैं, देशे के वो लग रहे हैं, बंदे मातरम के नारे लग रहे हैं, और थोड़ी दिर में ये जो तिरंगा यात्रा है, यहाँ गस्मपित रहे से शुरू है, उतके बाद उन्नाओं के लिए प्रस आप देख रहे हैं, प्राइम टीवी सच साहस सरोकार